हलो फ्रेंड एसे में जो किसन सर्विसेस के ओपीसियल यूटूब चैनल पे आपका स्वागत है मैं इसके सिंग आज बात करने वाला हूँ आयूस कॉंसलिंग और साथ में बीडियस कॉंसलिंग को लेके आयूस में जैसे BAMS, BHMS, BUMS और BNYS को लेके वैसे स्टुएंट जिन्हें MBBS का सीट नहीं मिला है MBBS में एनमिसन नहीं ले पाए है और स्कोर कम था या जश्ट क्वालिफाइड है या क्वालिफाइड नहीं है उन स्टुएंट को कॉन-कॉन से ब्रांच में कॉन-कॉन से कोर्सेस के लिए आपको सीटे मिल सकती है तो इस वीडियो को लाश्ट तक ज़रूर देखें और साथ में मैं बताऊंगा 4-5-7 ऐसा स्टेट है जहांके अभी कॉंसलिंग चल रहा है क्या एक्टिवीटी है कॉनसलिंग का हो मैं आप लोगों के साथ सेर करूंगा तो इस वीडियो को लाश्ट तक ज़रूर देखें सब्सक्राइब करके रखें और यदि आपको पेड सर्विस चाहें तो पेड सर्विस अविल कर सकते हैं यहां पेड सर्विस है इसमें आपको प्रोपर कॉंसलिंग गाइडेंस दी जाती है और आपको 100% सीट भी मिलती है गाइडेंस के माद्यम से तो सबसे पहले मैं स्टार्ट करता हूँ हरियाना का तो हरियाना एक मात्र ऐसा स्टेट है जहां कि अभी आयरुवेदा के लिए BAMS, BHMS के लिए online registration चल रहा है 11 जनवरी 2021 से 18 जनवरी 2021 तक इसका registration होगा जो student हरियाना से BAMS या BHMS करना चाहते हैं वो registration करा सकते हैं हरियाना के official site है www.askau.ac.in पर जाके आपको registration कराना होगा हरियाना का जो आपको result published किया जाएगा वो 23 जनवरी 2020 को आपको 23 जनवरी 2021 को result published कर दिया जाएगा जो unreserved category के जो student है उनके लिए जो आपको registration भी है वो 4000 रूपीज है और category के अगर बात किया जाए तो category wise student जो category से student belong करते हैं जैसे AC, BC, EWS, FF या फिर ESM या फिर HD category से उन student को मात्र 1000 रूपीज payment करना होगा साथ में physically handicap student को भी 1000 रूपीज payment करना होगा registration के लिए NRI category के student के लिए 10,000 रूपीज payment करना होगा हरियाना के लिए यह रहा हरियाना का अब मैं बात करूँगा तेलंगाना का तो तेलंगाना का भी registration चल रहा है online application for 13 January 2020 to 20 January 2021 तक इसका registration चलेगा जो student तेलंगाना से आयूस करना चाहते हैं जैसे BAMS, BHMS, BNYS या BUMS करना चाहते हैं वैसे student तेलंगाना का official site पे आप जाके registration कर सकते हैं इसके बाद अगर बाद करें मध्यपर्देश का तो मध्यपर्देश का आपको registration पोर्टल अभी open हो चुका था second round के लिए लगबख second round का registration फिनीश हो चुका है 24 फिलिंग चल रहा है 14 January 2022 19 January 2021 तक इसका 24 फिलिंग चलेगा round 2 के लिए BAMS, BHMS और BUMS के लिए जो result पब्लिश्ट करिया जाएगी मध्यपर्देश के लिए वो 25 January 2021 को result पब्लिश्ट की जाएगी वैसे student जो ओरिशा से अयरुवेदा करना चाहते हैं उन्हें student के लिए भी बता दू मैं ओरिशा का online registration साथ में 24 फिलिंग 24 लोकिंग 5 January 2021 तो 15 January 2021 तक चल रहा था result जो आएगा वो 17 January 2021 को result कर दिया जाएगा औरिशा का जो official site www.ojwe.nic.in पर जाका आपको registration कराना होगा यह अभी round 1 का चल रहा है बाकी हर एक state का मने बताया round 1 का किसी का round 2 का activity चल रहा है यूपी का कल finally result आया काफी negative shift देखने को मिला कुछ-कुछ college में positive shift देखने को भी मिला अब मैं बात करता हूँ महराष्टा का तो महराष्टा का भी आपको आई उसका counseling चल रहा है लगबग इसका result आ गया है लोग reporting कर रहे हैं महराष्टा का महराष्टा का 5 January को ही result आ गया था और वैसे student जिन्हें की just qualified है अब मैं बात करता हूँ कौन-कौन से student को जो student qualified नहीं है और जो student qualified है लेकिन score के मैं उन्हें कौन-कौन से courses के लिए eligible है बीडियेस के लिए बात किया जा तो बीडियेस के लिए cut-off revise होता है हर एक साल होता है जो student 100 number पाते है या 96 number वैसे student को सीटे मिलने के chances बन सकती है लेकिन जो BMS करना चाहते है और वैसे student जिनका budget है और student क्या हुआ कि NEET का exam भी नहीं दिये है या NEET में qualified नहीं हो पाए है या NEET का exam दिये बहुत कम number है तो यह कोई फरक नहीं परता आपको last moment में ये 12 basis पे 10 पलस 2 के basis आपको admission ली जाती है इसके लिए भी आपको counseling process से ही जाना होता है on merit होता है admission इसके लिए चाहे तो आप contact कर सकते हैं नंबर दिया हुआ screen पे आपको state wise college wise आपको proper guidance दी जाएगी और आपको एक अच्छा सलाह दी जाएगी कौन से college आपके लिए विश्ट है आपके score के अच्छेट के विएप पे तो आज के वीडियो में तना ही दोस्तों थैंक्स फूर वाचिंग है